आप सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का चैनल astrologer में। और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं दुर्भाग्य के बारे में। हम जानेंगे दुर्भाग्य क्या होता है, कैसे आता है जीवन में दुर्भाग्य, कैसे दूर कर सकते हैं हम दुर्भाग्य को। दुर्भाग्य कुछ विशेष रूपों में जीवन में प्रवेश कर सकता है, जैसे संतान बाधा से जातक परेशान हो सकता है, विवाह देर से हो सकता है या फिर कलह प्रिय जीवन साथी मिल सकता है और पूरा जीवन बर्बाद हो जाता है। सही आय का स्रोत नहीं मिलता है और पूरा जीवन कर्जे में बीत सकता है। शारीरिक या मानसिक रूप से जातक दुर्बल हो सकता है। शत्रु द्वारा काला जादू किए जाने के कारण भी जीवन बर्बाद हो सकता है। अतः दुर्भाग्य अनेक रूपों में जीवन में प्रवेश कर सकता है, इसका कोई विशेष रूप नहीं है। वो समय जब कोई व्यक्ति सभी तरफ से परेशानियों से घिर जाता है, वो समय दुर्भाग्य का समय कहलाता है, खराब समय कहलाता है, कठिन समय कहलाता है। हर कोई अपने परेशानी के समय से बचना चाहता है और इसके लिए विभिन्न प्रकार के यत्न प्रयत्न करता रहता है। ज्योतिष के हिसाब से कोई भी बुरा समय हमारे द्वारा किए गए पूर्व कर्मों का ही फल होता है और बुरे समय को कुंडली के अध्ययन से पता किया जा सकता है। बुरा समय व्यक्ति को भाग्य पर भरोसा करना सिखाता है, क्योंकि उस समय सारी मेहनत भी काम नहीं आती है। यही समय दूसरों के आगे झुकना भी सिखा देता है। ये समय अहंकार को भी चकनाचूर कर देता है। ये समय बताता है कि किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए। इसीलिए हम ये भी कह सकते हैं कि दुर्भाग्य का कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट भी जीवन में जरूर पड़ता है, क्योंकि दुर्भाग्य के समय को निकालने वाला व्यक्ति अपने जीवन में बहुत बड़े-बड़े बदलाव ले आता है, जो कि भावी जीवन के लिए उसके लिए काफी ज्यादा सहायक सिद्ध होते हैं। हालांकि ये भी सत्य है कि दुर्भाग्य हमेशा नहीं रहता है, कुछ निश्चित समय के बाद फिर से जीवन बदलने लग जाता है और ये समय भी ज्योतिष के द्वारा जाना जा सकता है।
आइए अब जानते हैं कि जब दुर्भाग्य जीवन में प्रवेश करता है तो जातक के साथ क्या-क्या घटनाएं घट सकती हैं। बदकिस्मती के कारण जातक की नौकरी जा सकती है, जिसके कारण जीवन में परेशानी छा सकती है। बार-बार दुर्घटनाएं घट सकती हैं दुर्भाग्य के कारण। कभी-कभी जातक अपने सबसे प्रिय से जुदा हो जाता है। अचानक से घर के पालतू जानवर भी मर जाते हैं। कुछ लोग गंभीर बीमारी से ग्रस्त हो जाते हैं। प्रेम संबंधों में दरार आने लगती है। वैवाहिक जीवन कठिन हो जाता है। दोस्ती भी टूटने लगती है। भूख खत्म होने लग जाता है चिंताओं के कारण। परिवार के सदस्यों के बीच में तनाव का माहौल शुरू हो जाता है। अनचाही लड़ाइयां शुरू हो जाती हैं। गलत निर्णय के कारण आर्थिक नुकसान भी खूब होता है। गलत क्रियाओं में संलग्न होने के कारण समाज में भी बदनामी होने लग जाती है। व्यापार में भयंकर हानि होने लग जाती है। वैवाहिक जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। अगर किसी विद्यार्थी का दुर्भाग्य शुरू होता है तो ऐसे में पढ़ाई में बहुत परेशानी आती है। किसी बीमारी के कारण, किसी दुर्घटना के कारण पढ़ाई में बाधाएं आने लग जाती है। जीवन बोझ के समान लगने लग जाता है। व्यक्ति को नकारात्मक विचार चौबीसों घंटे घेरे रहते हैं। जब दुर्भाग्य जीवन में प्रवेश करता है तो व्यक्ति परेशान होकर कई बार आत्महत्या का भी प्रयास करने लग जाता है। आर्थिक तंगी, बदनामी, मानसिक दबाव, सामाजिक दबाव सब एक साथ ही व्यक्ति के जीवन में प्रवेश करने लग जाता है और यही समय दुर्भाग्य कहलाता है। आइए अब जानते हैं कि क्या करना चाहिए जब दुर्भाग्य का प्रवेश जीवन में होने लगे। जब आपको ऐसा लग जाए कि अब समय बिल्कुल खराब शुरू हो गया है। ज्योतिष के अनुसार हर परेशानी के पीछे कोई ना कोई विशेष कारण तो होता ही है और उस कारण को कुंडली के अध्ययन द्वारा ही समझा जा सकता है। फिर उसे दूर करने के उपाय भी मिल जाते हैं। परंतु अगर हम कुछ बातों का ध्यान रखें अपने खराब समय में तो अपने जीवन को बड़े नुकसान से बचा सकते हैं। जैसे कोई भी बड़ा निर्णय जल्दी में ना लें जब हानि लगातार हो रही हो। जिन पर भी आपको विश्वास हो उनसे सही सलाह लेकर ही कुछ किया करें।
जहाँ तक हो सके मौन रहें और शांति से आसपास में होने वाली घटनाओं को देखें और समझें। किसी भी हालत में कहीं निवेश ना करें जब ग्रहों की दशा ठीक ना चल रही हो। किसी नकारात्मक जगह में प्रवेश ना करें। जब समय खराब चल रहा हो तो किसी से भी बहस ना करें। किसी अनुभवी से सलाह लेने में बिल्कुल भी ना झिझकें। जल्दीबाजी में कोई कदम ना उठाएँ। अगर इन कुछ छोटी छोटी बातों का भी ध्यान रखें तो भी बुरे समय में हम बड़े नुकसान से बच सकते हैं। आइए अब जानते हैं कुछ ज्योतिष सरल उपाय जिससे कि दुर्भाग्य को रोका जा सकता है, उसके प्रभाव को कम किया जा सकता है। सबसे पहले अगर आपको ऐसा लग जाता है कि बुरा समय शुरू हो चुका है तो आपको अपने कुल देवी और कुल देवता की नियमित पूजा शुरू कर देनी चाहिए। किसी भी मंदिर में नियमित रूप से रोज जाके कुछ क्षण वहाँ पर बैठना चाहिए और प्रार्थना करना चाहिए। विशेषकर जब मंदिर में आरती होती है उस टाइम पे तो जरूर आपको जाना चाहिए और दुर्भाग्य की मुक्ति के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। रोज अपने ऊपर पवित्र जल छिड़कना चाहिए। रोज कुछ समय सत्संग भी करना चाहिए, अर्थात उन लोगों के साथ समय बिताना चाहिए जो लोग सकारात्मक सोच रखते हैं, जो लोग आपको प्रेरणा प्रेरणा दे सकते हैं। इसके अलावा आपको अपनी कुंडली भी ज्योतिष को दिखानी चाहिए और ये पता करनी चाहिए कि कौन सा कारण हो गया है कि जीवन में बदकिस्मती प्रवेश कर गई है, और उसके आधार पर आपको सही उपाय लेके फिर उन्हें फॉलो करना चाहिए ताकि बड़े नुकसान से आप बच सकें और जल्द से जल्द स्वास्थ्य संपन्नता को वापस से हासिल कर सकें। दुर्भाग्य के आने से घबराना नहीं चाहिए, बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप जितना घबराएँगे उतना ज़्यादा नुकसान आप कर बैठेंगे। इसलिए मन को शांत रखते हुए, ईश्वर पर भरोसा रखते हुए, अपने गुरु, अपने इष्ट, अपने कुल देवी, कुल देवता पर भरोसा रखते हुए बिल्कुल शांति से उन दरवाजों की तरफ निगाह ले जाना चाहिए जो आपके लिए दुर्भाग्य के समय भी खुले हुए हैं। इस प्रकार से हम दुर्भाग्य से बच सकते हैं, अपने जीवन को संवार सकते हैं, वापस से खोई हुआ सम, खोया हुआ सम्मान प्राप्त कर सकते हैं, खोई संपत्ति प्राप्त कर सकते हैं।
तो आप भी दुर्भाग्य से घबराएं ना, दुर्भाग्य को फेस करें, उसके लिए उचित परामर्श लें, कारण जानें और फिर उसका समाधान भी जानें। तो उम्मीद है आपको दुर्भाग्य से संबंधित काफ़ी जानकारियां इस वीडियो में प्राप्त हो गई होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।